और अब वक्त हो चला है पावर प्ले का, जहां हमारे सभी एक्सपर्ट्स अपनी ट्रेडिंग कॉल्स बताएंगे आपको। तो चलिए रुक करते हैं पावर प्ले का। पावर प्ले में अब हमारे साथ नुरेश भी जुड़ चुके हैं और साथ ही कुणाल भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। नुरेश, सबसे पहले आपसे समझना चाहेंगे कि कौन से स्टॉक्स पे है आपकी नज़र?
पहले बाय रहेगा अपोलो हॉस्पिटल्स पर, जहां पे एक शॉर्ट टर्म फ्लैग ब्रेकआउट होने की पॉसिबिलिटी है। सुबह में ट्राई करके नीचे आया तो अच्छा एंट्री पॉइंट है। स्टॉप लॉस होगा 5190, टारगेट होगा 5500 का। दूसरा बाई है हीरो मोटो कॉर्प पर, जहां पे 3050, 3070 एक सपोर्ट जोन है। रिस्क रिवॉर्ड बाई है, स्टॉप लॉस होगा 3050, टारगेट होगा 3300 का।
तो शेयर नीचे है 2%, लेकिन इसको खरीदने की सलाह दे रहे हैं नूरेश। 3300 के टारगेट के लिए खरीदना है, स्टॉप लॉस 3050 का। दूसरा शेयर है अपोलो हॉस्पिटल, हम तेजी देख भी रहे हैं शेयर में, लेकिन इसमें तेजी भी और बढ़ेगी नूरेश के हिसाब से, और इसके लिए जो अगला जो टारगेट बनेगा 5500 रुपए का। 5190 पर स्टॉप लॉस लगा के चलना है, यानी कि यहां से सिर्फ 45 रुपए नीचे का स्टॉप लॉस, और टारगेट है बड़ा, टारगेट है काफी बड़ा अपोलो हॉस्पिटल में। कुणाल, आपके रडार पर कौन से दो शेयर हैं आखिरी घंटे के ट्रेड के लिए? कुणाल, आपके रडार पर कौन सा शेयर है?
तो मैं यहाँ पे दो बाय कॉल सजेस्ट करूंगा। जी हाँ, तो मैं दो बाय कॉल सजेस्ट करूंगा। पहला बाय कॉल रहेगा SRF पे, जिसपे मैं कॉन्ट्राबेट लूंगा करंट लेवल से। मेरा मानना है कि शायद हो सकता है काफी सारे केमिकल स्टॉक्स यहाँ से एक अच्छी रिकवरी दिखा सके, तो SRF पे कॉन्ट्रा बाय कॉल रहेगी। 2300 का टारगेट रख सकते हैं यहाँ पे, स्टॉप लॉस 2155 का। और सेकंड स्टॉक रहेगा SBI पे। हमने देखा पीएसयू बैंक्स में वापस से आज अच्छी मोमेंटम आई है। SBI अपने ब्रेकआउट के लेवल्स पे वापस आ चुका है। सजेस्ट करूंगा SBI पे भी बाय, 610 का टारगेट और स्टॉप लॉस रहेगा 580 का।
ओके, तो कॉन्ट्रा बाय SRF में कई दिनों से हम इस काउंटर में गिरावट देख रहे हैं। हाल फिलहाल जहां तक मुझे याद है बालकृष्ण इंडस्ट्रीज पे भी कुणाल का एक कॉन्ट्रा बाय था एक अच्छी गिरावट के बाद, और ज़बरदस्त रिटर्न्स उसमें देखने को मिले। और आज एक वैसा ही दूसरा पिक SRF इनके रेडार पे है और साथ ही बैंकिंग दिग्गज SBI पे भी बाय की कॉल दे रहे हैं कुणाल। पर आगे बढ़ेंगे और गौरव, अब आपसे समझते हैं कि कौन से स्टॉक्स आपके रेडार पे है, बताइए।
देखिए, पहला रिकमेंडेशन जो है वो Wipro पर रहेगा, जहाँ पे हमने देखा है कि IT space काफ़ी बजिंग रहा है और Wipro इन पर्टिकुलर अगर आप देखें तो एक inverse head and shoulder pattern का ब्रेकआउट हमको देखने मिला है, सस्टेन कर रहा है। ऊपर लेवल से थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग जरूर आई है, बट अभी भी कंफर्टेबली ऊपर है अपने ब्रेकआउट लेवल से। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि अच्छी अपसाइड आपको देखने मिल सकती है।
स्टॉक 416-17 के आसपास में ट्रेड करें तो आप 400 रुपये के स्टॉप लॉस से बाय कर सकते हैं। 440 तक के लेवल आपको Wipro में देखने मिल सकते हैं। और दूसरा रिकमेंडेशन जो होगा वो शॉर्ट का होगा या एक मंदी का कॉल होगा, जहाँ पे मैं डालमिया भारत पे बेचने की सलाह दूंगा। यहाँ पे अगर इसके अगर आप आवली चार्ट देखेंगे तो एक रेंज में फिलहाल ये ट्रेड कर रहे हैं, बट एक प्रीवियस जो इसका ब्रेकडाउन था 2080 वगैरह आसपास में, उसके नीचे ही ट्रेड करा है, रिटेस्ट करके फिर उसके नीचे गया है। तो मुझे लग रहा है यहाँ पे कहीं ना कहीं थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग या थोड़ी फ्रेश इसमें सेलिंग जो है आपको देखने मिल सकती है। यहाँ पे आपके जो स्टॉप लॉसेस होंगे वो आपके होंगे 2085 के, और नीचे में स्टॉक जो है वो एक बार आपको 2005 के लेवल दिखा सकता है।
ठीक है, डालमिया भारत को शॉर्ट करना है, Wipro को लॉन्ग करना है, ये गौरव की तरफ से। आखिर में क्षितिज, आप बताइए आपके दो नए खिलाड़ी कौन से हैं आखिरी घंटे के ट्रेड के लिए?
अभिषेक जी, यहाँ पे मेरी नजर बनी रहेगी बैंकिंग स्पेस में से। जैसे ही कुणाल जी ने बैट लिया SBI के ऊपर, मेरा जो नजरिया रहेगा प्राइवेट बैंक्स के ऊपर रहेगा, पॉजिटिव नजरिया रहेगा। जिस तरीके के यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप होते दिखाई दे रहे हैं इनफैक्ट बैंक nifty के अंदर, मुझे लगता है यहाँ पे जो मार्केट के दिग्गज हैं Kotak Bank और HDFC Bank, ये कहीं ना कहीं बैंक nifty को यहाँ पे सपोर्ट देते दिखाई देंगे। तो पहली रिकमेंडेशन रहेगी Kotak Bank के अंदर, स्टॉक रेट कर रहा है 1888 1890 के जोन में, यहाँ पे बैट लेने की सलाह रहेगी लॉन्ग साइड पे। ट्रेडिंग स्टॉप लॉस मेंटेन करने की जरूरत है 1860 रुपए के नीचे। अपसाइड में मुझे लगता है स्टॉक 1925 तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं Kotak Bank के अंदर। दूसरा, जैसे कि मैंने बताया, HDFC Bank ने रिजल्ट्स आने के बाद जिस तरीके का प्राइस मोमेंटम दिखाया है, जिस तरीके का प्राइस एक्शन दिखाया है, मुझे लगता है कंटिन्यू रहना चाहिए अगले 2 घंटे में और आने वाले सेशंस में। तो HDFC Bank के ऊपर नजर बना के रखेंगे। स्टॉक ट्रेड कर रहा है 1670 1672 के जोन में, ऑलमोस्ट डेज हाई के आसपास है। यहाँ पे ट्रेडिंग स्टॉप लॉस मेंटेन करने की जरूरत है 1630 रुपए के नीचे। अपसाइड में मुझे लगता है 1735 तक के लेवल स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। तो HDFC Bank और Kotak Bank के ऊपर नजर बना के रखिए, लॉन्ग बिल्डअप होता दिखाई दे रहा है, अच्छे ब्रेकआउट्स आते दिखाई दे रहे हैं।
nifty बैंक में हम देख रहे हैं कि अच्छी रौनक भी है और सारे के सारे जो बजर्स हैं बैंकिंग सेगमेंट के वो अब ट्रेडिंग रडार पर भी आ रहे हैं। आप SBI सुझाए, उसके बाद Kotak Bank और अब HDFC Bank 1735 के लक्ष्य के लिए खरीदने की सलाह। HDFC Bank में करीब 1.75% के आसपास की तेजी है और इस वक्त दिन की ऊंचाई पर यह शेयर ट्रेड कर रहा है। 1675 का आज इसने इंट्राडे में हाई बनाया है।